हेलो फ्रेंड वेल्कम टू माय चैनल आज मैं आप लोग को इसका सेकेंड पार्ट बनाना बताऊंगी तो चलिए सूरू करते हैं आपने फ्रेंड तब तक घटाने हैं जब तक कि हमारे कंदे पे 14 फंदे ना बचें तो चलिए 14 पंदे बचने की बाद हमने क्या करना देखते हैं है कि हमने गले का घटाते और यह बाजू की के फंदे को खटाते घटाते दोनों साइड से हम एक एक फंदे घटाते हुए जब हमारा सेज 16 फंदे घटाना बंद कर देना था तो अब यहाँ पे हमारा सिर्फ 14 फंदे बचा था और मैं इसको दो रंग का बना रहे हूँ इसलिए मैंने पट्टी को 14 फंदे से यहाँ पे बंद कर दिया है अब हमने क्या किया है 14 फंदे को देखिए फ्रेंट यहाँ पे इस साइड भी मैंने 14 फंदे को बना लिया है और इस साइड भी हमने सिर्फ 14 फंदे की यह पट्टी बनाए हुई है 14 फंदे की जो हमने पट्टी बनाए हुई ही फ्रेंट उसको हमने कितना बनाया है तो इसको मैं आप लोग को count करके बता रही हूँ हम ये पूरी line जो है 60 line हम ये बनाया हुए जैसे आप count करेंगे line means friends ये line आप count करेंगे तो 1, 2, 3, 4 ये आप गिन के 60 line के आपने ये बनानी है तो दोनों एक ही size की बननी चाहिए छोटी बड़ी नहीं होनी चाहिए तो दोनों हमने ये 60-60 फंदे की बना लिए है तो ये कंदे का अब इसको क्या करना है हम पीछे से इसकी सिलाई करेंगे सिलाई आपने कैसे करना है आई यी बताते हैं पहले तो आपने इसको ऐसे यह हमारा ऐसे रहेगा अब इस पट्टी को हम एक मिनट यह हमारा ऐसे रहेगा और यह पट्टी हम कहां पर सिलाई करेंगे इस पट्टी को जो हमने फ्रेंड्स यह पीन हमने लगाया था चौदर फंदे लेके यह पीन पर हमने लिया है यह हमारा यह कंदे का फंदा उठेगा बाजू का तो यह हम जो पीन के साइड में हाँ पर देखिए हमने एक इंच की सिंपल बुनाई की थी वहाँ पर इसको हम जोड़ेंगे तो आपने केरफूली जोड़ना है उल्टे सीधे की मदद से ऐसे आपने नहीं जोड़ना है यह गलत है तरीका जोड़ने का जोड़ेंगे हम कैसे जो हमने यह पर फंदे बंद किये हुए हैं उसको हम बुनाई किये हुए हैं आपको याद होगा जब हम यहाँ पर बुनाई करते करते हमारा फंदा कम हो गया था तो हम यहाँ पर एक इंच की नॉर्मल बुनाई किये थे फ्रेंट से हाँ पर देखिए दिखनी रहा ब्लैक कलर के वज़े से एक इंच की हमने यह जो नॉर्मल लिया है आप लैक भी यूज कर सकते हैं दो कलर में से चाहें जो यूज करने तो इसको हम उल्टा करेंगे देखिए आपने जोड़ना कैसे है यह देखिए आपको ऐसे जोड़ना है से मैं ऐसे यह देखिए ऐसे आपने करके जोड़ना है इसको हम पट्टी को ऐसे उल्टा कर पट्टी को उल्टा करने के बाद पट्टी को उल्टा किया और इसको हम जोड़ेंगे ये दोनों मिलाके जब हम पट्टी को ऐसे सीधा करेंगे तो ये सीधे साइड आ जाएगा इतना ध्यान रखें आप ताकि ये उल्टा नाम फंदे जब भी आप ये फंदे बंद करेंगे तो इसको फंदे को आपने बंद टाइट नहीं करना है आप इसको इसी दोनों अच्छे से सिलाई कर ले जोड़े इसको दोनों पार्ट को दीरे से उन फसने ना पाए तो इसकी सिलाई हम ऐसे करेंगे ताकि आगे की साइट से सिलाई दिखनी नहीं चाहिए तो हम इसकी सिलाई छोटी-छोटी सिलाई करेंगे देखिए यह जो हमारी चैन दिख रही है उसी चैन से हम इसकी अश्या प्यां में। अश्या अश्या खर अहिको कि यह इसके सिलाई हो गई ऐसे हम सेकेंड वाला भी कर लेते हैं दोएके फ्रेंट समने हाप इसको सूई से जोड डिया इस साइड वे इस साइड इसको हमने ऐसे उल्टा करके जोड़ा है तब इसको हम ऐसे करेंगे तो यह सीधा हो जाएगा अब हम क्या करेंगे कि अब हमें तीन सलाई की ज़रूरत पड़ी दो सलाई तो हमने पहले से लिये थे एक और सलाई हमने चाहिए और याद रखेगा आपने दस नंबर का ही सलाई योच करना है अब हम यह देखिए आर्म होल की जो हमने यह 40 पंदे 14 पंदे हापे रखें इसको हमने अब क्या करना है खोलना है दूसरी सलाई पे लेना है तो इसको हम ऐसे आप लोग को दिखा दे रहे हैं इसको जो हम ऐसे करेंगे तो यह पूरा पट्टी आगे की साइड बस इतना ही आएगा और यह पीछे की साइड आएगा अब हम क्या करेंगे देखिए यह 14 पंदे को हम देखिए यह हमारा ऐसे और गला यह आगे का साइड अभी जब बन जाएगा तो आप लोग को अच्छे समझे तो इन 14 पंदों को हम सलाई पे उतारते हैं इसको इजली आपने ऐसे उतार लेना है फिर हम इसको सलाई पे चढ़ाएंगे काउंट करके आपने चढ़ाना है फंदा हमारा कम नहीं होना चाहिए कि सभी भंदे को में एक एक करके ऐसे को चढ़ा लेते हैं के अज़ए अच्छे पांच अच्छे सब तो आपने एक फंदा अप एक्स्ट्रा हो गया तो ये फंदा नहीं है इसको मैसे को विरा देते हैं यह देखिए हमारा फंदा नहीं था फ्रेंट्स यह सिर्फ जब हम फंदे उठा रहे थे तो यहाँ पर हमारा यह 14 फंदे हो गया अब हम क्या करेंगे देखिए हम ब्लैक कलर से फंदे उठाएंगे तो हमने क्या करना है 14 फंदे को लेने के बाद फ्रेंट्स यहाँ पर आपनों थोड़ा अच्छी समझिएगा यहाँ पर हमने जैसे 14 फंदे ऐसे को उठा लिया है तो यह फंदा हमारा यह देखिए पीछे की साइड से उठ रहा है क्योंकि यह गला इधर से फंदा नहीं उठेगा यह भी ध्यान दिजीगा आप लोग फंदे हमारे इस साइड से उठेंगे पीछे की साइड से तो हम टोटल फंदे हम हमें 100 फंदे लेने हैं देखिए हमें total फंदे यहां से लेके 100 फंदे, और 100 फंदे में यह हम 14 फंदे भी count करेंगे, अब से हमें यह 100 फंदे लेने हैं, यानि 14 के बाद हम 15 count करेंगे, 15, 16, 17 यह 14 भी हम इसमें गिना जाएगा, फिर हम यहां पे 100 फंदे उठा लेते हैं, 14 फंदे को minus करने के बाद total हम यह उठाने, देखिये और जब हम काउंट करेंगे तो इन 14 फंदी को लेनी के बाद भी हम इसको भी ऐंट पे, तब 14 से उसके बाद पंदरा, यहां पर नॉट लगाते हैं पहले हम देखे फ्राइंट्स यहां पर 14 फंदे थे अब हम यहां पर ब्लैक कलर के फंदे को जोड लिया है तो सभी चैन से हम एक एक फंदे ऐसे को उठाएंगे कि देखे 15 जैसे ही हम इसको काउंट करते हुए जाएंगे 16 जैसे ही हम गिनेंगे और एक चीज चलिए हम फंदे उठाते हैं पहले नहीं तो वीडियो बहुत ही बड़ी हो जाएगी तो इसको आपने ऐसे देखे इस चीज को आपने पट्टी को ऐसे बराबर करना है देखे यह इससे आपने बराबर कर लेना है एक साइड हमने 50 फंदे उठाने है एक साइड 50 फंदे उठाने है ऐसे तब यह बराबर आस्तिन अच्छे से बन के आएगा तो यहां से यहां तक हम 50 फंदे उठा लेते फिर यही से काउंट करेंगे यहां तक 50 फंदे उठाएंगे तो यह हम दो सलाई में फंदे उठाएंगे फ्रेंट्स दो सलाई में आदा फंदा हमारा इस पे उठेगा फिर जब नहीं उठ पाएगा पूरा फंदा तो आदा इस पे उठाएंगे फिर एक सलाई लेंगे उससे हम नेटिंग गरें तो चलिए पहले हम फंदे उठाएंगे देखे फ्रेंट्स हमने एक तरब की आस्तिन को बना लिया है बाजू को यह देखिए कितना इजी है और कितना खुब सूरत लग रहा है फ्रेंट्स यह देखिए एक साइट के हमने बाजु को ये बना लिया है, एक साइट का हमने बनाना है, वो मैं आप लोग को बता रही हूँ, आप लोग को मैंने बताया था कि आपने 100 फंदे टोटर उठाने है, 100 फंदे लेने के बाद आपने इसको 3 इंच का बनाना है, आप इंची टेफ हमेशा रखे कि इसमें measurement की बहुत जरूरत है तो यहां पर हमने देखिए इसकी तीन को यहां पर देखिए आप लोग को देख रहा होगा उल्टा तो नहीं है यहां पर तीन इंच की इसकी हमने लंबाई रखिए अब हमने क्या करना रिखिए तीन इंच की लंबाई होने के बाद देखिए हमने आपे अब हमने क्या करना है तीन इंच की बनाने के बाद हमने फंदे को घटाना है तो फंदे को हम घटाएंगे कैसे यह देखते हैं हम तीन सलाई से बना रहे हैं इसको यह चीज आप लोग देखिए गा एक साइड हमारा यह खुला है इस साइड इसकी हम सिलाई करेंग तीन सलाई से हम कैसे बनाते हैं एक सलाई से यहां से ऐसे बुनेंगे फिर यहां से हम नहीं ले जाएंगे इसी सलाई से फिर मोड के बुनेंगे फिर यहां जाएंगे फिर वहां से मोड के यहां ऐसे ही हमने थ्री सलाई लिए बनाना था अब देखिए हमने क्या करना है फंदे को हम कम करेंगे एक फंदा हमने बनाया यहाँ पर दो फंदों का एक करेंगे फिर एक फंदा बना दो फंदे का एक किया यह लास्ट में हम बना रहे हैं लास्ट की दो लाइन बनेगी फिर एक फंदा बनाया फिर ये दो फंदो का एक किया फिर एक फंदा बुना दो फंदो का एक एक फंदा बुना फिर एक फंदे को बुना कि दोनों फंदों को एक साथ बूलेंगे ऐसे ही यह पूरी रोग बनाएंगे अब देखिए फ्रेंट्स हमने आपे एक सलावी में फंदे को घटा दिया है अब यहीं से मोल लेंगे देखिए आप तो गच्छे समझेए यहीं से हम मोल लेंगे इसको हम उल्टा उल्टा समी फंदे को बनाएंगे अभी इस फंदे में हमने कुछ नहीं करना है एक सलावी में हमने एक फंदे बुने है दो फंदों का एक किया है ध्यान से देखिए यह आप लोग थोड़ा यह बाजू बनाने में आप लोग को समझने में थोड़ी प्रॉब्लम होगा एक फंदा बुना है फिर दो फंदो का एक किया फिर एक फंदे बनाए है फिर दो का एक ऐसी हम एक सलाई ये कंप्लीट की है उसके बाद आगे की साइड से ये फंदे को हम उल्टा उल्टा बना रहे हैं अब उस सलाई का हमने यही करना है उस सलाई में हमने ये बाकी है एक फंदे बुनेंगे दो का एक करेंगे ये हमने अभी अब देखिए एक लाइन हमारा ये कम्पलीट हुआ तो इसको मैं ऐसे पलट लेंगे अब यहाँ पे भी हमने ऐसे ही करना है यहाँ पे एक फंदे को हम बुनेंगे और यहाँ पे दो फंदे का एक करेंगे देखिए फिर एक फंदा बनाया दो फंदो का एक किया एक फंदा बुना दो फंदो का एक किया एक फंदा बनाया दो फंदो का एक किया का बंखने कर और अप ऐसा यह हमने क्योंने की सुझ देखिए यहाइन भी हमारी यह कंप्लेट हो गई अब इसको भी हम उल्टा-उल्टा बनाते कि कंप्लेट करेंगे अब आप लोग अच्छ्र समझ में समझ गया हुँंगे कि तीन इंच बनाने के हमने क्या करना है पूरी रो मे एक फंडे हम बुनेंगे एक फंडे घटाएंगे ऐसी पूरी रो सलाई हमने К्प्लीट करने जितने भी हमने फंडे लिए हैं उसके बाद हम ये नौर्मल बुने अब कि इसे पूरी रो ये घ्लिच कंपलेंगे हमने क्या repeat करना है यह चीज देखिए आप लोग अब हम 4 फंदे बनाएंगे देखिए 1 2 3 4 फंदे बनाने के बाद 2 फंदों का एक करेंगे देखिए फिर 4 फंदे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, दो फंदिल का एक किया, फिर देखिए, एक, दो, तीन, चार, फिर दो का एक किया, एक, दो, तीन, चार, विर देखिए, एक, दो, तीन, चार, विर देखिए, या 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 विर देखिए, की बना देंगे साधा साधा बनेंगे की से इसी सŁलाई करें भनानाके हमसा फंदे हो य site करना है कि में हमें घटा और फ्रेंट्सतु च दिलिए जितने भी हमारें भनाने बच्टे हुए है अब हुन की हमने क्या करना है अब घटाना नहीं है अब हमने फंदे को घटाना नहीं तो अब यहां पर हम सेकंड कलर लगा लिये हैं पूल्टे की साइड ही हमारा दूसरा वाला कलर हम लगा लिये हैं हम घटाएंगे बढ़ाएंगे नहीं पूरी सलाई बुल लेते हैं देखिये हम यहां पे second color लगा लिए, कोसिस यही करेंगे friends, कि यहां पे हम जो तीन सलाई से बना रहे थे, अब दो सलाई में बनाएंगे क्योंकि फंदे हमारे हां पे कम हो चुके हैं, तो अगर आप लोग से नहीं बन पा रहा होगा, तो आप तीनों सलाई में बनाएं, अग अच्छे से आ जाएगा दो सलाई में अब यहां पे हम बॉर्डर के लिए कोई सभी बॉर्डर डाल सकते हैं तो मैं अभी सब्दाने वाला बॉर्डर बनाऊंगी अभी आप लोग को बताती हूँ जो सब्दाने वाला बॉर्डर कैसे बनता है एक फंदे को उतारेंगे एक फ अबी फंदे को यहां पे बूम Malya अब यह हमारा दो सलाई में हो गया जितना पर बना बचा आप लिया सो फंदे साएम पे शोरु किया था अब देखिए हमें आप पे एक फंदे को बुनेंगे ये बॉर्डर बना रहे हैं बाजू का एक उतारेंगे एक बुनेंगे एक उतारेंगे ऐसी हम पूरी रोग कम्प्लीट करते हैं पीछे की साइट से हम सभी फंदे को उल्टा उल्टा बनाएंगे इस डिजाइन को मैंने कई बार आप लोग को बताया है एक फंदा बुनना है एक फंदा उतारना है देखे फ्रैंट हमने इतना बना लिया इसकी बॉर्डर और हम पीछे से इसको फंदे को बंद करने तो फंदे को हम बंद कैसे करेंगे आए देखते हैं यहाँ पर देखे दो फंदे हम लेंगे और इन दोनों को एक साथ हम बोन देंगे फिर देखे फिर इस वाले फंदे को इस सलाई पे ले जाएंगे और दोनों फंदे को एक साथ बना देंगे देखिए इसको हम फंदा बंद करना कहते हैं ऐसे हम फंदे को बंद करते हैं देखिए मारा तीन बाजू भी कम्प्लीट हो गया तीन इंच बनानी के बाद हमने एक फंदा बुना था दो का एक किया था एक फंदा बुना था दो का एक किया था एक लाइन में फिर एक लाइन उल्टी उल्टी बनाई थी उसके बाद चार फंदे बुना था दो का एक किया था और आपने ना ज़ादा लोज नित तालना है इसले को नहीं ज्यादा कर अब देखिए हमारा ये बाजू बन के कंप्लेट है आगे हम इसके शिलाइता यहां पर जो हमने फंधे भूने हुए थे तो यहां पर बोल आ जाता है और इतना छुटा था दो इसको आपने श्टिश क कर दिया अब देखिए कितनी अच्छी यह बनके आयो हुई है यह दोनों साइट का अब यहां पर हमने क्या करना है फ्रांट्स एक पट्टी लगानी है दस-दस तो हम यहां पर देखिए कैसे लगाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस दस लाइन चोड़ने तो यहां पर शपोर्ट सही रहेगा ब्लाउज का और इसका पूरा लुप देखिए फ्रेंट्स अ यह देखिए अ यह देखिए फ्रेंट्स आगे की साइट समारी यह लूक ऐसी बनके तो देखिए किती खुबसूरत लग रहे है फ्रेंट्स आप चाहे तो इससे सिंगल कलर में बना सकते लेकिन डबल कलर में बहुत ही प्यारा यह लग रहा है यह थोड़ा थोड़ा जैसे आप लोग को लग रहा होगा कि रिंकल्स क्यों आया है पहनने पर ठीक हो जाएगा और एक गलती हुई है यह वाला उल पतला है और ब्लैक व क्यों आया हुई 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 हुई